भादर प्रद महा में क्रिश्म पक्स की तृत्या तिति को अखंड सोभागे का फल परदान करने वाली कजरी तीज का वरत होता है कजरी तीज के वरत का फल स्वागन महिलाव के साथ साथ कुवारी लड़कियों को भी प्राप्त होता है यहे वरत माता पारवती और भगवान सीव को समर्पित होता है इस वरत को पूरे विदी विदान से करने पर सुआगन महिलाव को अखंड सोभागे का फल परदान होता है तो वही कुवारी लड़कियों को भगवान सीव के समान अच्छे वर की प्राप्ती होती है बगवान सीव को पती रूप में पाने का संकल्ब लेकर कजरी तीज का वरत सबसे पहले माता पारवती ने किया था माता पारवती ने इस वरत को करीब डेट सो साल तक किया था जिसके बाद माता पारवती ने बगवान सीव को पती रूप में पुराप्त किया था धार्मिक मानेताओं के अनुसार सुआगन मैलाओं के साथ साथ इस वुरत को कुवारी लड़का भी रख सकती है कजरी तीज के वुरत का प्रटलन उत्तर भारत में अधिक होता है कजरी तीज के महतु को लेकर हरद्वार के विदुवान जोदिसी पंडिस रिदर सास्री ने और क्या कुछ कहा है सुनिए सनातन धर्म में परवों का कर्म चलता रहता है जैसा कि अब स्रावन मास के बाद अब भाद्रपद मास प्रारम हुआ है तो कृष्ण पक्स की जो तिर्तिया तिथी है उसको कजली तिर्तिया के रूप में मनाते हैं और यह परव इसी परकार से होता है जैसे जो पति वरता जो महिलाएं है करवा चोथ एवं बट सावित्री वरत इस परकार के जो पति की दिर्गाईव कामना वाले जो वरत होते हैं इसी परकार से जो कजली तिर्तिया है यह भी माता पारवती एवं जो भगवान संकरजी से जुड़ा पर्व है और जो की पति की कामना दिर्गाई की कामना एवं घर में सुकसानती और दन का आगमन हो इस परकार की कामना की जाती है तो यह पर्व 21 तारिक को 5 बजगर 6 मिनट से प्रारम हो रहा है उस दिन तो यह पर्व साइंकाल प्रारम हो जाएगा परंतु अगले दिन 22 तारिक को उत्रा भादर्पत नक्षत्र में प्रातहकाल 5 बजगर 54 मिनट से इसका सुमुहुरत प्रारम होता है माता पारवती ने भगवान संकर जी को पती रूप में प्राप्त करने के लिए लगभग 1500 वरस्तक तपस्या की और तपस्यात भगवान संकर जी को अपने पती के रूप में प्राप्त किया इसी परकार से जो इस वर्त की जो महिमा है वह पती वर्ता इस्तरियों के साथ जो कुवारी कन्याएं हैं उनका जिनका व्युहा संपन नहीं हुआ है तो उनके सोभागय के लिए कि उनको अच्छे पती प्राप्ती हो वे भी इस वर्त को कर सकती हैं और साथ ही जो पीपल का व्रक्ष होता है अस्वत भी कहते हैं उसको उसके नीचे यदि हम वे महिलाएं पूजा करें उससे घर में धन का आगमन और सोभाग्य संतती एवं सभी परकार की जो अच्छी जो हमारे दिये जो सुभ हो सकता है ये सब हमें प्राप्त होता है प्राप्त है